हाँ जी, <clears throat> गुड इवनिंग। तो रिजल्ट डिक्लेयर हुआ और जिन लोगों का रिजल्ट निकला बहुत बहुत बधाई। बहुत सारे बच्चों का मैसेज है, सीए बन गए। ग्रुप टू का ज़्यादा अच्छा रिजल्ट निकला ग्रुप वन की अपेक्षा। और सर जिन लोगों का नहीं निकल पाया, तैयारी करना है और कोई ऑप्शन नहीं है हमारे। अब जो बात करेंगे वो बात करेंगे कि यार सर बहुत सारे बच्चे हैं जिन्होंने या तो ऑलरेडी मुझसे क्लास ले रखी है, ले लिया है, ख़त्म कर दिया है। खास बात है कि उनका न्यू स्कीम है, तो न्यू स्कीम है तो उसका अमेंडमेंट, नया चैप्टर आया है, चेंजेस है, डेरिवेटिव में चेंज है, कैपिटल बजटिंग आया है, म्यूचुअल फंड में चेंज है, फॉरेक्स में चेंज है, तो उन सब का क्या। दूसरा जो आ रहा है बच्चों का, वो बच्चों का ये आ रहा है कि सर आ, बहुत सारे बच्चों का, क्योंकि रिजल्ट आया है, आश्चर्य के बाद रिजल्ट भी एक दिन बाद है, सिलेबस चेंज हुआ, रिजल्ट आ गया, तो उन बच्चों का कहना सर रिजल्ट हमारा जो सीए इंटर अभी पास हुए हैं, उनका कहना, या फिर न्यू स्कीम आने के बाद कुछ ऐसे भी बच्चे हैं जिन्होंने अभी तक एसएफएम की class, sorry advance financial management की क्लास नहीं ले रखा था और उनको अब क्लास लेना है, क्या किया जाए। तो पहले जो है वो मैं ये बता दूं, बच्चों का ये भी आया था कि न्यू बैच की क्लास सर आप अनाउंसमेंट कर रहे हो या कब से स्टार्ट कर रहे हो, हम लोगों को ज्वाइन करना है, किस तरह से ज्वाइन करना है। तो हालांकि मेरी ऑलरेडी बैच चल रही है, पर फिर भी बच्चों का कहना नहीं सर हमको न्यू बैच चाहिए। तो पहले तीन लोगों पे मैं बात करूंगा, तीन लोगों पे पहले सुन लो कि आज का डिस्कशन किस किस चीज पे होगा। ऐसे बच्चे जो न्यू बैच का इंतजार कर रहे हैं, तो उनको बैच कब से स्टार्ट होगी, कैसे बुक्स प्रोवाइड होगी और क्या काम होगा, वो सब मैं यहाँ डिस्कस करूंगा। सबसे पहले नंबर वो होगा। दूसरे नंबर पे जो मेरी एग्जिस्टिंग बैच चल रही है AFM की, वही जो एग्जिस्टिंग बैच है, न्यू बैच के नहीं, जो चल रही है और काफी कुछ चैप्टर्स हो चुके हैं, तो उनको वो जो नया मटेरियल है वो कैसे मिलेगा, क्या होगा, ये भी बताना पड़ेगा। और तीसरा और सबसे इंपॉर्टेंट ये है कि मेरे जो एग्जिस्टिंग बच्चे हैं जिनका नवंबर 2023 Attempt है और बात है एसएफएम की, उन लोगों के लिए कुछ सोचा है कि नहीं सोचा है सर, ये बात तीन लोगों के लिए बात करें। ये बच्चे ज्यादा इंतजार कर रहे हैं, हाँ जी सोचा है, मैं बाद में बात करूंगा आपके साथ। सबसे पहले मैं न्यू बैच का अनाउंसमेंट।
ऐसा लग रहा था कि न्यू बैच क्यों ना यार मैं भी 10 जुलाई से या फिर 15 जुलाई से इस तरह से मैं भी, क्योंकि सारी जगह न्यू बैच स्टार्ट हो रही, मैं भी नया बैच स्टार्ट कर दूँ। पर जब मैंने सब्जेक्ट देखा, बहुत कुछ देखा, तो मुझे एक बात समझ में आई यार, मज़ा तो तब आएगा ना जब आपके पास न्यू स्कीम की सारी बुक्स आ जाए आपके हाथ में, और फिर आप एक तारीख से क्लास स्टार्ट करो। समझने की कोशिश करो, जो न्यू बैच है वो न्यू बैच स्टार्ट होगी एक आठ दो हजार तेईस से। वजह क्या है, इतना लेट होने की वजह क्या है? वजह सिर्फ एक ही है, मैं चाहता हूं कि जब आप अपनी पढ़ाई स्टार्ट करो तो आपको प्रिंट आउट लिए जा रहे हो, पीडीएफ ऐसा नहीं, कहीं बिल्कुल बुक्स आपके हाथ में पहुंच जाए। तो उसके लिए मुझे बुक्स बनानी पड़ेगी, बन रही है, और स्पेशली उन टॉपिक्स पे मुझे ज्यादा, मुझे किस किस टॉपिक पे काम करना है जो अमेंडेड हुए उन टॉपिक्स पे बात कर, कैपिटल बजटिंग पे डिस्कस करना, और सबसे ज्यादा जो जिसकी हमको जरूरत है वो है मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन। तो इसलिए बुक बनाने में time, multiple choice questions book में रहेगी। मैं नहीं जानता कि ऑनलाइन में भी एमसीक्यूज हो रहा, मुझे नहीं मालूम। मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन सर वो क्वेश्चंस कहाँ से उठाए जाएंगे, कहीं ना कहीं बहुत अच्छी जगह से उठाए जाएंगे, सोर्सेज से आपको मतलब नहीं है, पर मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन एक बुक में रहेगी। ठीक है जी, ठीक है सर। तो आपको एक आठ को बैच स्टार्ट होगी फर्स्ट अगस्त को। प्री बुकिंग भी अभी मैं परमिट कर दूंगा मेरे वेबसाइट में, बाकी वेबसाइट में भी आपको शो हो जाएगी प्री बुकिंग का। एक आठ से, और बुकिंग प्लीज कर लीजिएगा, एटलीस्ट मैं आपके पास बुक्स पहुंचा सकूं, और एक तारीख से हम जब आप क्लास स्टार्ट करो तो बुक्स आपके हाथ में हो, उसमें मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन भी, उसमें सब कुछ हो। तो जो भी टॉपिक स्टार्ट करें कम से कम हमारे पास एमसीक्यूज वगैरह हो, कैसे क्वेश्चन आ रहा है ये देखेंगे सर। तो ये जो Classes होगी ये रिकॉर्डेड होगी कि एक तो होगा लाइव एट होम, और जैसी क्लास हो सर लाइव एट होम का टाइम क्या रहेगा? टाइम रहेगा शाम को, रहेगा शाम को सेवन टू नाइन इवनिंग में क्लास का टाइम रहेगा, शाम को सात बजे से नौ बजे तक दो घंटे की क्लास रहेगी। और जैसी क्लास खत्म होगी, जो लोग मुझे लाइव देख करना चाहते हैं Classes, बहुत अच्छी बात है, जो जिनके पास टाइम नहीं है तो वही क्लास रिकॉर्ड होके एक घंटे के अंदर आपको मिल जाएगी। ठीक है, ठीक है सर, तो ऐसा कर सकते हो। और ये तो आपके पास हंड्रेड परसेंट बैकअप रहेगा।
ठीक है सर, तो सर ये कितना दिन चलेगा, एक्चुअली कितना टाइम लगेगा? सर जी टाइम लगेगा, बैच अगर मैं ले रहा हूँ, रेगुलर ले रहा हूँ तो टाइम तो लगेगा। ऐसा नहीं है कि मैं डेढ़ सौ घंटे में ख़त्म कर दूँ, मुझसे नहीं होगा, कम से कम दो सौ चालीस घंटे लगेंगे, दो सौ चालीस घंटे। ठीक है सर। सर Classes जो सात से नौ है वो डेली होगी क्या? डेली होगी, सिर्फ संडे को छोड़कर, मंडे टू सैटरडे क्लास रहेगी सात बजे से नौ बजे। और सर दो सौ चालीस घंटे मतलब कब तक खत्म होगी? तो मेरे ख्याल से कोशिश ये रहेगी कि नवंबर के मिड तक खत्म कर देंगे हम। तो सर नवंबर मिड तक अगर आप खत्म करोगे तो जो मई ट्वेंटी फोर वाले बच्चे हैं वो क्या करेंगे? वो तो बहुत लेट हो जाएगा। मैं फिर से बोल रहा हूँ, मेरी एग्जिस्टिंग बैच, बैच भी चल रही है, पहले मैं एग्जिस्टिंग वालों के लिए भी बात करता हूँ फिर न्यू पे आ जाऊंगा। एग्जिस्टिंग बैच भी चल रही है जिसमें लगभग हमारा जो कोर्स है एग्जिस्टिंग अगस्त, पंद्रह अगस्त के आसपास खत्म हो जाएगा एग्जिस्टिंग बैच। और सर ये कौन सी है? ये भी वही है, ये ऐसा नहीं कि एसएफएम की बैच है, ये भी एडवांस फाइनेंशियल मैनेजमेंट की ही बैच है और पंद्रह अगस्त तक कोर्स खत्म होगा। तो सर इसमें कौन से क्वेश्चंस करवाए जाएंगे? बेटे जो मेरे एग्जिस्टिंग बैच के बच्चे हैं उनको अभी टोटल मिलाकर तीन बुक्स दी गई है और एक बुक्स तैयार हो रही है और जैसे ही तैयार होती वो बुक सभी बच्चों को दी जा रही है। जो मेरे एग्जिस्टिंग बैच वाले बच्चे हैं जो एडवांस फाइनेंशियल मैनेजमेंट कर रहे हैं, उस बुक में कैपिटल बजटिंग होगा, उस बुक में डेरिवेटिव का अमेंडमेंट, सारे अमेंडमेंट हो गए और उस बुक में मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन हो गए। वो चौथी बुक भी सभी बच्चों को दे दी जाए, दैट्स इट. और फिर उनका कोर्स पंद्रह अगस्त तक खत्म। तो जिन लोगों को जल्दी है यार नहीं हमारा सर हम, हम ये वाली न्यू स्कीम, ये जो New Batch है ना, इसके लिए हमारे पास टाइम नहीं है, हम, हमारे पास बिल्कुल टाइम नहीं, हमको नवंबर तक नहीं जाना सर, जल्दी खत्म करना, तो वो चाहो तो ये वाली बैच भी ज्वाइन कर सकता है। अगर वो धीरे नहीं करना चाहता तो वो स्पीड से खत्म करना चाहता। सर दोनों में अंतर क्या है? कुछ भी अंतर नहीं, एक क्वेश्चन का भी अंतर नहीं है। इसमें भी मैं वही चीज करवाऊंगा, उतने ही क्वेश्चंस करवाऊंगा जो इस बैच में करवाने वाला हूं। मतलब New Batch जो स्टार्ट होने वाला, क्योंकि बुक्स वही आने वाली है, बुक्स तो वही आएगी। New Batch में भी चार ही बुक्स में, मतलब बुक्स वही रहेगी, क्वेश्चंस उतने ही रहेंगे जितना मेरा एग्जिस्टिंग बैच जो चल रही है AFM की, उसमें क्वेश्चन है। ठीक है, तो आपके पास दो चॉइस है। अगर रिलैक्स होकर पढ़ना चाहते हो, रिलैक्स होकर, बस अंतर क्या आएगा सुनना है। एग्जिस्टिंग बैच में जो अभी मेरी चल रही है एग्जिस्टिंग बैच, इसमें चैप्टर्स हो चुके हैं, जैसे डेरिवेटिव हो गया, फॉरेक्स हो गया, पोर्टफोलियो हो गया है, इंटरेस्ट रेट हो गया, चैप्टर हो चुके पर अमेंडमेंट आया है, तो वो चौथी बुक में अमेंडमेंट कवर रहेगा। मतलब अमेंडमेंट जब करवाऊंगा तो वो अलग से मुझे पहले डेरिवेटिव रिवाइज करना पड़ेगा, फिर अमेंडमेंट।
लेकिन जो जो बच्चे न्यू स्कीम में आ रहे हैं उनको अमेंडमेंट की जरूरत ही नहीं है। जो बच्चे न्यू स्कीम में आ रहे हैं, न्यू स्कीम नहीं, न्यू बैच में आ रहे हैं, न्यू स्कीम तो दोनों ही है, उनको पता ही लगेगा कि क्या अमेंडमेंट है। क्यों? क्योंकि डेरिवेटिव जब चैप्टर पढ़ाऊंगा उसी बुक के अंदर अमेंडमेंट रहेगा, तो उन्हें मतलब ही नहीं कि अमेंडेड अमेंडमेंट कुछ हुआ है कि नहीं, क्योंकि उनको जो पढ़ाएगा वो तो लेटेस्ट लेक्चर से ही पढ़ाएगा। बात समझ में आ रही है ना क्या अंतर? बाकी दोनों ही बैच में नंबर ऑफ क्वेश्चन सेम। तो ये दोनों बात हुई। चाहे तो आपको ज्वाइन करना है तो ज्वाइन कर सकते हो। शाम को सात से नौ लाइव Classes होगी और जस्ट अगले एक घंटे के अंदर वो Classes अपलोड हो जाएगी गूगल ड्राइव। ठीक है। Existing Batch के लिए मैंने क्या बात किया था? Existing Batch के लिए मैंने बात किया था कि सर जी आप लोगों को एक बुक मिल जाएगी, हार्ड कॉपी मिलेगी, चिंता मत करो, जिन्हों जो जिनकी बैच ऑलरेडी चल रही। कुछ बच्चे और भी है, सर हम हम तो आपकी इस बैच में नहीं, हमने आपकी पहली क्लास ले रखे और आपको बोलकर ले रखा था कि हमारा Attempt न्यू स्कीम के तहत आएगा, हमको बुक्स मिलेगी मिलेगी सर। जिन लोगों का भी Attempt, जिन आपने चाहे ये क्लास में हो चाहे आपने पहले क्लास ले रखी हो, जिन लोगों का भी Attempt मई 24 या उसके बाद है, आपको वो बुक भी मिलेगी, आपको लेक्चर्स भी मिलेगी। और लेक्चर्स चाहो तो आप कर, सर लेक्चर्स मिलेंगे कैसे? जो अमेंडमेंट अमेंडेड लेक्चर है वो गूगल ड्राइव में तो अपलोड हो गई होंगे, और मेरी कोशिश रहेगी मैं यूट्यूब में भी डाल दूं। जो नया लेक्चर है, आपको क्लास कुछ नहीं खरीदना, कोई पैसे वैसे नहीं देना, हार्ड कॉपी जो मिलेगी उसका भी कोई पैसा वैसा नहीं देना, आप चिंता मत करो, आपके एड्रेस पे आ जाएगी प्रॉपरली। सर कब आएगी? हाँ आएगी कब? जिन्होंने से ऑलरेडी क्लास ले रखा है बताइए हमको लेक्चर्स कब आएंगे और बुक्स कब आएगी। आपको अगस्त 2023 के एंड तक लेक्चर्स भी आ जाएंगे सारे, बुक्स भी आ जाएगी, आपको बिल्कुल चिंता, उससे ज्यादा नहीं लेने वाला हूं मैं, ठीक है। तो जिन लोगों ने भी ये कहकर ले रखा था लेक्चर कि सर हमारा न्यू स्कीम के थ्रू Attempt आएगा, चाहे वो Existing Batch के बच्चे हो, चाहे उससे पहले भी क्लास ले रखा था, तो भी चिंता मत करो, आपको बुक्स भी मिल जाएगा, आपको लेक्चर्स भी मिल जाएगी, यूट्यूब में भी मिल जाएगी, आपके गूगल ड्राइव में भी मिल जाएगी और हार्ड कॉपी भी मिल जाएगी बुक्स, ठीक, और कोई चार्ज भी नहीं, ठीक है। तो ये आ रहा था बच्चों, सर क्या करना है, अमेंडमेंट का क्या होगा, ये सब मैंने बता दिया। अब आगे चलते सर एग्जाम ओरिएंटेड जिनका SFM SFM हो, हो गई बात सर, AFM की हम बात नहीं कर रहे, हमको जाना ही नहीं न्यू स्कीम। जिसका SFM है और जिसका नवंबर 2023 Attempt है और जिसने आपसे एग्जाम ओरिएंटेड क्लास ले रखा है, उसका क्या? एग्जाम ओरिएंटेड क्लास जिन्होंने ले रखा उस बुक्स में नवंबर 2022 का पेपर नहीं है और मई 2023 का क्वेश्चन पेपर नहीं आपको सीधी सी तो इसके लिए मुझे क्वेश्चंस देने हैं और इसका लेक्चर्स देना। इसके अलावा उस बुक में सारे ही क्वेश्चंस तो आप बिल्कुल चिंता ना करें, ये मैं आपको प्रोवाइड करवा देता हूँ विथ लेक्चर। हालाँकि इसका लेक्चर तो ऑलरेडी डल चुका है यूट्यूब में, और गूगल ड्राइव में डलवा देता हूँ। इट मीन्स जो क्वेश्चन है उसके अलावा अगर कोई क्वेश्चन छूटा है तो मैं उसका भी आपको वीडियो लेक्चर प्रोवाइड करवा देता हूँ और साथ में आपको उसका सॉफ्ट कॉपी भी दे दूँगा। ठीक है जी, ठीक है। बाकी इन लोगों के लिए अभी मुझे मेहनत करना है। कैसे मेहनत करना अभी मैं बोलना नहीं चाहता, पर मुझे मेहनत करना, मैं कुछ ना कुछ तो अब वो बाद में सोचा जाएगा, अभी बोलने का सेंस नहीं। ठीक है, तो यही बस यही अनाउंसमेंट करना था आप लोगों के लिए। वीडियो आ जाएगा। अच्छा, कुछ बच्चों का कहना सर पोर्टफोलियो मैनेजमेंट का रिवीजन वगैरह वो सब सोच रखा है भाई, रिलैक्स हो जाओ, आपको मिलेगा सारी चीजें। अच्छा, एग्जिस्टिंग बैच वालों के लिए बात हो गई, अगस्त में कोर्स खत्म हो जाएगा, एक बुक अभी यहाँ से जैसी प्रिंट होती है एक बुक आपके घर पहुँच जाएगी, उसकी भी चिंता नहीं करनी। और न्यू बैच जो भी ज्वाइन करना चाहता है बिल्कुल ज्वाइन कीजिए, रिलैक्स होके पढ़ना पड़ेगा, जल्दबाजी मत करना अगर पढ़ रहे हो तो। आपका कोर्स नवंबर तक खत्म हो जाएगा, आप ज्वाइन कर सकते हो, वेबसाइट में मैं ओपन करवा देता हूँ, आप प्री बुकिंग कर सकते हो, बुक्स आपके यहाँ पहुँच जाए कम से कम। ठीक है जी, थैंक यू सो मच. बस यही आपको जानकारी देनी थी। अगर आपको ज्वाइन करना तो ज्वाइन कर सकते हो। सर फीस का क्या होगा? तो फीस उतनी ही रहेगी पहले जितनी थी, ठीक है, उसकी कोई चिंता नहीं। Thank you, bye bye.